हेलो दोस्तों, आज हम आपको सिखाएंगे जो है कि प्रश्नावली जो है कि 5.3 का क्वेश्चन नंबर वन चलेगा। इससे जो है कि पहले आपको उदाहरण समझाया गया है, आप अभी तक उदाहरण नहीं देखे हैं तो हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर सबसे पहले आप उदाहरण को समझ लीजिए। उसके बाद जो है कि आप ही का जो प्रश्नावली जो है 5.3 आपकी क्लियर हो जाएगी, क्योंकि वहाँ पर आपको जो है कि उदाहरण में सबसे पहले आपको जो है कि सूत्र वहाँ पर रखा गया है कि कौन कौन सा सूत्र आपको उपयोग में लाया जाएगा और किस तरह से उपयोग में लाया जाएगा, आपको जो है कि सभी उसमें बताया गया है। तो सबसे पहले आप उदाहरण समझ लीजिए और उसके बाद जो है कि प्रश्नावली को स्टार्ट कीजिए। चलिए हम ये प्रश्न नंबर वन समझाएंगे आपको कि प्रश्न नंबर जो एक है कैसे हल करेंगे। पहले आपको फाइंड क्या करना है ये समझिए। निम्नलिखित प्रश्नों में dy बटा में dx ज्ञात कीजिए, यानी कि जो भी आपके प्रश्न आएंगे अब इसमें जो है कि एक से जो है कि स्टार्ट करेंगे हम लोग, सभी प्रश्नों को देखते चलेंगे। और हम अभी तक आप नहीं देखे हैं सभी प्रश्नों को तो प्लेलिस्ट में जा करके सभी प्रश्नों को आप देख सकते हैं। यहाँ से देखिए, इसमें हम लोग को निकालना है dy by D x, ठीक है। dy by D x निकालने के लिए हम लोग करेंगे क्या, देखिए ये जो भी आपका वैल्यू दिया गया है इसका हम लोग अवकलन करेंगे और अवकलन करेंगे x के सापेक्ष। किसके सापेक्ष किया जाएगा, x के सापेक्ष अवकलन करेंगे। चलिए लिखते हैं हम कैसे लिखेंगे कि x के सापेक्ष अवकलन करने पर, ठीक है, x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो टू एक्स यानी कि d बाई डी एक्स पहले किसका करेंगे, टू एक्स का plus d by d x किसका करेंगे, थ्री वाई का is equal to, फिर d बाई डी एक्स किसका करेंगे, साइन एक्स का। तो चलिए यहाँ पर देखिएगा एक्स का ये गुणांक है तो पहले गुणांक को बाहर ले लीजिए। देखिए किसी भी अक्षर का यदि गुणांक होता है तो उसको जो है गुणांक से बाहर ले लेते हैं हम लोग d y by d x से गुणांक को, I equal to d y by d x sine x का, ठीक है। चलिए हम लोग करेंगे क्या कि दो गुणे यक्स का समाकलन, देखिए दोस्तों आपको उदाहरण में समझाया गया है कि यक्स का जो समाकलन होता है वह एक होता है, तो यहाँ से यक्स का समाकलन एक हो जाएगा गुणे तीन वाई का अवकलन कर, सॉरी समाकलन नहीं अवकलन है, तो y का यदि अवकलन हम लोग करते हैं तो y का अवकलन हो जाता है dy बटा में क्या होगा, dx is equal to, और साइन एक्स का अवकलन आपका होता है क्या, कॉस एक्स, ठीक है, फार्मूला हो गया। तो इसका मल्टीप्लाई कर दीजिए तो दो एकम दो हो जाएगा, और दो इधर प्लस में है उधर चलेगा तो माइनस में, यानी कि थ्री डी वाई बटा में क्या हो जाएगा डी एक्स बराबर कॉस एक्स, इधर प्लस में इधर चलेगा तो क्या हो जाएगा minus two x, sorry two two x नहीं है, कॉस एक्स माइनस यानी कि प्लस में है इधर चलेगा तो माइनस टू। यहाँ से देखिए d y by d x का मान फाइंड करना है, लेकिन d y by d x का तो मान फाइंड करना है लेकिन इसका गुणांक तीन है, तो यहाँ से गुणांक को हम हटाएंगे और ये गुणांक हटेगा तो इसका क्या लग जाएगा, बट्टा लग जाएगा, यानी कॉस एक्स माइनस टू और पूरे का बट्टा क्या थ्री। ये हो गया दोस्तों आपका आंसर। दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिए, जरूर कर दीजिए, लाइक कर दीजिएगा। और यदि अभी अभी तक आपको वीडियो समझ में नहीं आया तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, नीचे आपको कमेंट बॉक्स कमेंट बॉक्स दिया हुआ है। तो चलिए हम आपको लेकर चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो चलिए दोस्तों इसी तरह से हम लोग समझेंगे क्वेश्चन नंबर टू को कि क्वेश्चन नंबर टू आपका कैसे हल किया जाएगा।